Hello students and welcome back to our channel Siraj Shaikh degree study. आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं TYBAF का semester fifth final account of an insurance company. Start करेंगे आज का क्लास। स्टार्ट करते हैं टॉपिक जिसका नाम है insurance company. देखो, आपने आपका जब अकाउंटिंग चालू किया था तो बेसिक चालू हुआ था final account of a sole proprietor 11th standard. फिर ट्वेल्थ में आए final account of a partnership firm देखा, थर्टीन में गए final account of a manufacturing concern आ गया, फोर्टीन में आए तो final account of a company आ गया, फिफ्टीन में अभी आप आ गए हो बैफ के अंदर आ गए हो तो आपने देखा final account of a company, तो साथ ही साथ बैंकिंग भी आ रहा है, insurance company भी आ रहा है। final account final account ही होता है, इसमें कुछ नया नहीं, खाली इतना है कि पहले हम हॉरिजॉन्टल करते थे, अब हम वर्टिकल करते हैं, ठीक है, वर्टिकल फॉर्मेट होगा। बट आज जो मैं करने वाला हूँ इसके अंदर बेसिक नॉलेज देने वाला हूँ insurance company का final account कैसे लिखा जाता है। और उसके पहले what is insurance, what is insurance, हाँ, कितना अमाउंट मिलने वाला है, अच्छा ठीक है, क्या मेरे को नाम से एक चीज क्लिक हो रहा है, इनश्योर, इनश्योर मतलब कुछ तो श्योरिटी दे रहा है, वो श्योर है कि भाई आपको कुछ ना कुछ तो मिलने वाला है, मिलने वाला है या देने वाला है, जो भी हो सकता है। इंश्योर होने वाला है मतलब वो प्रॉमिस कर रहा है कि भाई आपको कुछ भी नहीं होने देंगे, कुछ हो गया तो हम है। इंश्योर, सिक्योर्ड भी बोल सकते हो आप उसे, कि आपने किसी चीज से डर के मारे आपने बोला भाई मेरे को ऐसा हो गया तो मेरी फैमिली का क्या होएगा, तो आपने क्या किया, insurance निकाल लिया। बात समझ में आया क्या? इंश्योर कि भाई मेरे जाने के बाद मुझे मेरे फैमिली को कुछ प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, तो मैंने एक insurance निकाला जिसे मैं कहता हूँ लाइफ insurance. मेरे गुड्स को कुछ ना हो जाए, गुड्स के ऊपर insurance निकाल लिया, हाँ या नहीं, बराबर। कोई सामान मेरे पास पड़ा है जिसको मेरे को ऐसा डर लग रहा है यार कभी चोरी हो गया, तो मैंने गुड्स, वो मेरे सामान के ऊपर insurance निकाल लिया, प्रॉपर्टीज के ऊपर insurance निकाल लिया। तो हम लोग पढ़ने वाले एक insurance company कैसा अपना final account मेंटेन करता है। जैसे बिजनेस की बात करेंगे तो बिजनेस के अंदर मेन मोटिव होता है गुड्स बेचना, गुड्स खरीदना और उस पर प्रॉफिट जनरेट करना। तो insurance company क्या बेचती है? insurance बेचती है और प्रॉफिट जनरेट।
बात समझ में आ? insurance में आपके सिलेबस में लाइफ insurance नहीं है, आपके सिलेबस में आपको fire insurance, marine insurance and miscellaneous insurance है। तीन टाइप के insurance, fire, marine and miscellaneous. Fire, आग लग गया, किसको? आपको, आपके सामान को, बिजनेस के गुड्स को। मतलब आपको कोई आपके पास आएगा, कोई बिजनेस लेके आएगा, बोलेगा मुझे मेरे गुड्स का insurance करवाना है फायर के खिलाफ, तो आपको फायर insurance के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना है, उनके पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं सोचना है। पहले दिमाग में ही डाल दो कि आप जो हिसाब किताब कर रहे हो वो कैसे कर रहे हो, insurance company के पॉइंट ऑफ व्यू से, कि आपने insurance निकाला है, आपने निकाला है, बट मेरे लिए वो क्या है वो सोचना है। यार इसने insurance निकाला मतलब मुझे पे करना पड़ेगा, कुछ हो गया नुकसान हुआ तो मैं पे करने वाला रहूंगा, जिसे मैं कहता हूं क्लेम। बात समझ में आया? हाँ ठीक है, तो स्टार्ट करता हूं insurance के बारे में। इतना तो आपको पता चल गया। अब ये insurance company के अंदर खाली चार चीज है, ओनली फोर थिंग। सबसे पहला है insurance क्लेम। फायर insurance के लिए या कोई भी insurance company के लिए जो सोर्स ऑफ इनकम जो होता है उसे हम कहते हैं प्रीमियम। ये हो गया इनकम। Insurance company के लिए जो सोर्स ऑफ इनकम होता है, मेन इनकम जो होता है, उसे हम लोग कहते हैं प्रीमियम, बराबर। और फायर insurance या कोई भी insurance company के लिए, कोई भी insurance company के लिए खर्चे की बात करूं तो खर्चा होता है क्लेम। हाँ या नहीं? एग्री करते हो? मेरे लिए insurance company के लिए जो प्रीमियम तुम भर रहे हो मेरा इनकम है भाई, इसको कुछ हुआ ही नहीं, अपने को देना पड़ा गया, तो जो प्रीमियम मेरे लिए क्या है? इनकम। भाई इसको हो गया, अचानक में कुछ हो गया, क्लेम मांगेगा मेरे से, हाँ या नहीं? क्लियर हुआ? तो सबसे पहला शेड्यूल जो बनता है, शेड्यूल नंबर वन, वो है प्रीमियम का। सेकेंड शेड्यूल बनेगा क्लेम का। थर्ड insurance company का जो होता है, insurance company थर्ड होता है वो है कमीशन। कभी भी आप देखो insurance लेने जाओगे ना तो insurance company डायरेक्ट आपको insurance नहीं देता, हमारे एजेंट से बात करो, उसके एजेंट से, रिप्रेजेंटेटिव से मिलाएगा, और रिप्रेजेंटेटिव को जो रखा है insurance company ने उससे देते हैं वो कमीशन। तो ये कमीशन भी उसके लिए क्या है? एक्सपेंस है। शेड्यूल नंबर थ्री समझ में आया? तो बिजनेस के लिए एक इनकम है, दो एक्सपेंस। और एक चीज है insurance company के लिए, वो है अदर एक्सपेंसेस।
Schedule number, in short total चार शेड्यूल बनेगा insurance company का प्रॉफिट एंड लॉस निकालने के लिए। पहला शेड्यूल बनेगा प्रीमियम, दूसरा बनेगा क्लेम, तीसरा बनेगा कमीशन, चौथा बनेगा अदर एक्सपेंसेस। ये सब आपका खर्चा है और ये अकेला आपका इनकम। अभी ऐसा बाउंसर टाइप लग रहा रहेगा, वे समझ में आ रहा है, बट आ जाओ जरा एक्चुअल पिक्चर पे तो समझ में आ जाए। यहाँ पे दो चीज मैंने बनाया, एक है statement of profit and loss और एक है रेवेन्यू स्टेटमेंट। ये जो रेवेन्यू स्टेटमेंट है वो insurance कौन सा लिया है, हर insurance के लिए सेम, फायर insurance है तो भी सेम, मरीन insurance है तो भी सेम, मिसलेनियस है तो भी सेम। ये होता है कि आपको जो भी insurance आपने, एक कंपनी, मैं फायर insurance भी देता हूं, मैं मरीन insurance भी देता हूं, मैं मिसलेनियस insurance भी देता हूं, मैं मेरा लाइफ insurance company है, तो इस कंपनी के अंदर फायर से भी insurance मिलेगा, मरीन से भी मिलेगा और मिसलेनियस से भी मिलेगा, हाँ या नहीं? तो मैं तीनों के लिए अलग-अलग इनकम स्टेटमेंट बनाऊंगा, फायर के लिए अलग, मिसलेनियस के लिए अलग, मरीन के लिए। ये उसका इनकम स्टेटमेंट। जो भी इनकम यहाँ पे आएगा उसे मैं डालूंगा प्रॉफिट एंड लॉस के स्टेटमेंट में। जो भी इनकम यहाँ पे आएगा या लॉस आएगा उसे डालूंगा मैं यहाँ पे इनकम में। फायर insurance का इनकम, मरीन insurance का इनकम, मिसलेनियस का इनकम। उसके अलावा इस कंपनी को ओवरऑल कोई इनकम हो रहा है क्या, इसके अलावा कोई इनकम हो रहा है तो वो लिखेगा, अदर कोई इन्वेस्टमेंट इनकम है तो वो लिखेगा, और सबको ऐड करेगा, बिजनेस को अपना इनकम दिखाएगा। बात समझ में आया? माइनस करेगा एक्सपेंसेस। अब ये जो एक्सपेंसेस है other than this, other than this मतलब फायर का खर्चा, मरीन का खर्चा, मिसलेनियस का खर्चा छोड़ के कुछ और एक्स्ट्रा खर्चा कर रहा है, प्रोविजन अदर देन टैक्स या अदर एक्सपेंसेस, वो हमको माइनस करने का है। तो ए में से बी माइनस होगा तो net profit before tax minus tax, तो आफ्टर टैक्स मिल गया, काम खत्म। ये आपका प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट है। बट आपको पहले कैलकुलेट करना है रेवेन्यू स्टेटमेंट। रेवेन्यू मतलब फायर का इनकम कितना, मरीन का इनकम कितना, मिसलेनियस का इनकम कितना, ये फाइंड करना है। कैसे? तो इनकम, इनकम में यहाँ पे आप देख सकते हो दो इनकम दिख रहा है, प्रीमियम और अदर इनकम, बस दो चीज। मतलब इनकम में एक ही इनकम है, प्रीमियम अर्न। अदर इनकम अगर कुछ हुआ, फायर insurance का है तो फायर insurance का, मरीन का है तो मरीन का, मिसलेनियस का है तो मिसलेनियस का। उसका टोटल एक्सपेंसेस में सबसे पहला है claim, commission and other expenses, ये तीन, ये बनेगा आपका schedule number one, schedule number two, schedule number three, schedule number four. चार शेड्यूल बनाने का। चारों शेड्यूल के अंदर इनकम कितना आया, एक्सपेंस कितना हुआ, वो रिकॉर्ड करने का, उसका टोटल लिखने का और टोटल इधर लाके लिख देने का। इनकम में एक्सपेंस माइनस करने का, ऑपरेटिंग प्रॉफिट और लॉस फ्रॉम फायर हो सकता है, मरीन हो सकता है या मिसलेनियस, जिसका भी बनाया रहेगा। जो भी इधर आएगा उसमें से कोई अप्रोप्रिएशन वगैरह है तो माइनस करेंगे, नहीं तो जो भी इनकम आया फायर का फायर में, मरीन का मरीन में, मिसलेनियस का मिसलेनियस, इधर कोई इनकम है एक्सपेंस, बस इतना है प्रॉफिट एंड लॉस का स्टेटमेंट। लॉजिक बैठा दिमाग में, हाँ, मतलब मेन मोटिव है premium, claim, commission, other expense. Clear? मैंने वो शेड्यूल बनाया। Schedule number 1 premium, schedule number 2 claim, schedule number 3 commission, schedule number 4 other expenses. Schedule ऐसे ही बनता है, पर्टिकुलर रुपीज रुपीज पर्टिकुलर। ये वर्किंग भी बोल सकते हैं आप इसे, वर्किंग बनाओ, इसका आंसर लो, उसमें डालो। ठीक है, अब थोड़ा सा इसके ऊपर फोकस करेंगे। एग्जाम्पल है, मेरे कंपनी में अंकिता आती है, सर मुझे insurance निकालने का। बोला ठीक है, कितने का निकालने का? 1 करोड़ रुपए का। बोला, नहीं भाई हमारी कंपनी इतना बड़ा insurance नहीं देती है। नहीं मुझे आप ही की कंपनी से insurance निकालने का है, बस मुझे आपका कंपनी इंपॉर्टेंट लगता है, अच्छा कंपनी है, आप बराबर क्लेम देते, मुझे 1 करोड़ का insurance निकालने का। बोला, ठीक है, नो प्रॉब्लम, आप मुझे 2 दिन का टाइम दो, 2 दिन के बाद आना, फिर मैं आपको बताऊंगा insurance होगा या नहीं होगा। मेरा कंपनी ज्यादा से ज्यादा 50 लाख दे सकता है। कितना? 50 लाख, इससे ज्यादा insurance नहीं कर सकता। 1 करोड़ मतलब 100 लाख होता है, ठीक है। तो मेरा insurance company सिर्फ 50 लाख का insurance कवर करता है। तो मैंने क्या सोचा, इसको तो मेरे कंपनी से insurance निकालने का, मैं गया कंपनी बी के पास, insurance company के पास, बोला insurance company मेरे को 50 लाख का insurance निकालने का, तो ठीक है निकाल दो। अब जरा सीन देखो क्या होता है। मेन तो मैं ही हूं, क्योंकि अंकिता मेरे पास आने वाली है। कितने का insurance लेने के लिए? 1 करोड़। मैंने बोला ठीक है ये लो कॉन्ट्रैक्ट साइन करो, 1 करोड़ का insurance है, इतना आपको प्रीमियम भरना है। अब ये प्रीमियम किसे देगी? मेरे को। उसको देगी क्या? 1 करोड़ का प्रीमियम मुझे मिलेगा, बराबर। डायरेक्ट बिजनेस हो रहा है यहाँ पे, डायरेक्ट बिजनेस प्रीमियम मिल रहा है, हाँ या नहीं? अब मैंने क्या किया, इस प्रीमियम से 50 लाख का प्रीमियम कंपनी बी को भर दिया। क्यों? क्योंकि मेरे कंपनी का insurance सिर्फ 50 लाख का है, मैंने दूसरे कंपनी से 50 लाख का लिया है, दोनों का 50 50 100 लाख मतलब 1 करोड़ का पॉलिसी बन गया जो कि मैंने इसे दिया है। समझा? तो जो मैंने दूसरे बिजनेस से लिया इसे कहते हैं reinsurance business, direct business, reinsurance business. समझ में आया? ये कॉलेज में नहीं एक्सप्लेन करते, जरा ध्यान से। Direct business, reinsurance business. Direct business का मतलब क्या है? डायरेक्टली मेरे कंपनी से डील कर रही है भाई, जो भी प्रीमियम आया मुझे देगा, जो भी क्लेम आएगा मैं इसको डायरेक्ट दे दूंगा, हाँ या नहीं? प्रीमियम रिसीव हो गया, बात समझ में आया? अब वो प्रीमियम जो रिसीव हुआ वो मैंने प्रीमियम क्या किया? पे किया। क्यों? क्योंकि मैंने insurance इसके पास से लिया है। तो जो प्रीमियम रिसीव हुआ है डायरेक्ट बिजनेस से, उसके अंदर जो प्रीमियम फ्रॉम री insurance बिजनेस है वो मैं क्या करूंगा? माइनस कर दूंगा। क्यों? क्योंकि जो डायरेक्ट insurance का प्रीमियम ये पूरा मेरा नहीं है, इसमें से कुछ पोर्शन तो दूसरे बिजनेस का है। तो जब भी प्रीमियम रिसीव होगा तो देखना है डायरेक्ट बिजनेस का है क्या री insurance का है।
ठीक है, जो डायरेक्ट बिजनेस का है वो डायरेक्ट में ऐड हो जाएगा और री इंश्योरेंस का है तो माइनस हो जाएगा। समझा? क्लियर है? पक्का? हंड्रेड परसेंट। अब हुआ क्या, क्लेम, भाई इसको प्रॉब्लम हो गया, अब मुझे पे करना पड़ेगा। जब पे करना पड़ेगा तो पचास लाख का प्रीमियम मैंने इसको भरा है, तो इसके पास से मैं क्लेम का पैसा लूंगा, इसका क्लेम मेरा क्लेम दोनों मिलाऊंगा और फिर मैं इसे पे करूंगा। मतलब री इंश्योरेंस बिजनेस के पास से पैसा लूंगा मैं क्लेम का, मेरा क्लेम का पैसा लूंगा और दोनों में किसे दूंगा, इसे अंकिता को दूंगा। क्लियर? तो इस टाइम पे मुझे क्लेम का पैसा रिसीव होगा और मैं वही क्लेम का पैसा क्या करूंगा, इसे पे करूंगा। लॉजिक समझ में आया? तो जो री इंश्योरेंस बिजनेस को बोलते हैं उसे हम लोग वर्ड सीडेड भी बोलते हैं। सीडेड मतलब क्या हुआ कि माइनस करना। सीडेड का मतलब क्या होता है, माइनस करना। अगर वर्ड सीडेड आया तो समझ जाने का री इंश्योरेंस से माइनस करने का है। क्लियर हुआ? हाँ या नहीं? कोई भी चीज, प्रीमियम आपका क्या है, इनकम, तो प्रीमियम हमेशा आपको रिसीव होगा, लेकिन आप पे करोगे तो क्या करोगे, माइनस। क्लेम हमेशा, क्लेम हमेशा पे करते हो, तो जब रिसीव होगा तो क्या करोगे, minus, because claim is your expense. Expense मतलब क्लेम पेड होना चाहिए, रिसीव नहीं होना चाहिए। सर रिसीव कैसे होगा? अरे मैंने क्लेम पे कर दिया, खर्चा है, लेकिन क्लेम रिसीव भी तो होएगा, मेरे लिए इनकम है, तो मैं क्या करूंगा, क्लेम पेड में से क्लेम रिसीव को माइनस करूंगा। अंडरस्टूड? प्रीमियम रिसीव हुआ, प्रीमियम पे किया, तो जो रिसीव हुआ वो इनकम, जो पे किया वो एक्सपेंस माइनस करूंगा। तो जब प्रीमियम की बात आएगी तो रिसीव में से पेड माइनस होगा, क्लेम की बात होगी तो क्लेम पेड में से रिसीव को माइनस करने का। बैठा दिमाग में क्या बाउंसर गया? बाउंसर बाउंसर थोड़ा थोड़ा सिंपल है भाई। इसने मुझे दस रुपया प्रीमियम दिया तो प्रीमियम रिसीव हुआ, डायरेक्ट बिजनेस से रिसीव हुआ ना। अब मैंने दस रुपया मेरा है क्या? नहीं, तो मैंने क्या किया, प्रीमियम पे किया, इसको पे किया ना, तो दस में से गया ना, तो जो रिसीव हुआ उसमें से पेड को क्या करोगे, माइनस करोगे, तो नेट प्रीमियम मालूम पड़ेगा कि मेरा कंपनी का नेट प्रीमियम कितना है, पांच रुपया, क्योंकि दस में से पांच तो उसे दे दिया मैंने। तो जो भी प्रीमियम रिसीव होगा उसमें से प्रीमियम पेड को क्या करेंगे, माइनस करेंगे। क्लियर? क्योंकि प्रीमियम रिसीव इनकम होता है, उसमें से एक्सपेंसेस को माइनस करना। Any doubt? क्लेम की बात कर, क्लेम क्या है, एक्सपेंस है। तो भाई मैंने क्लेम पे किया, मैंने इसको सौ रुपया दिया, प्रॉब्लम सौ रुपया दिया, लेकिन सौ रुपया दिया तो मैंने बोले पचास रुपया दे चल, तेरे से इंश्योरेंस लिया, तो उसे पचास रुपया रिसीव किया, तो जो पे किया था उसमें से रिसीव को माइनस करूंगा तो एक्चुअल एक्सपेंस मालूम पड़ेगा। मैंने सौ रुपया पे किया तो सौ रुपया एक्सपेंस है क्या मेरा? नहीं, क्योंकि पचास मिलेगा तो मेरा खर्चा सिर्फ पचास है। समझ में आया? कमीशन भी क्या है, एक्सपेंस, तो कमीशन जो पे करूंगा उसमें से कोई रिसीव होगा तो हम क्या करेंगे, माइनस।
अदर एक्सपेंस तो अदर एक्सपेंस ही, इसमें पेड रिसीव आएगा नहीं, ये एक्सपेंस का ही कॉलम है, इसमें खाली एक्सपेंसेस ही है। बात समझा? आपको इन सब का टोटल करना है और टोटल करने के बाद क्या करना है, schedule number 1, schedule number 2, schedule खाली अमाउंट, टोटल, अप्रोप्रिएशन, खत्म, इधर से उधर जाने का। लॉजिक क्लियर हुआ? पक्का 100%? क्या वापस एक बार करूं? 100% क्लियर हो गया? चलो, but modern insurance company fire insurance division provides the following information. Clearly बोला है, एक मॉडर्न insurance company, उसके अंदर एक डिवीजन है जिसका नाम फायर insurance डिवीजन है, मतलब अपने को फायर के बारे में स्टडी करने का क्या तो दिया है, shows the amount of claim as it would appear, मतलब इधर सिर्फ क्लेम के बारे में पूछा है यार कितना क्लेम मिल सकता है। इन शॉर्ट इधर अपने को सिर्फ और सिर्फ क्लेम का ही शेड्यूल बनाना है, प्रॉफिट एंड लॉस नहीं प्रिपेयर करना है। क्लियरली उसने बोला है show the amount of claim it would appear, मतलब इस क्वेश्चन में सिर्फ और सिर्फ क्लेम सॉल्व करना है। ओके, चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या दिया। Claim paid during the year, claim paid, claim is my expense, pay होना चाहिए, मतलब ये मेरा एक्सपेंस है दोनों, फिर वो डायरेक्ट हो या री हो। सर री का तो आपने बोला था माइनस, माइनस कब? जब रिसीव होगा तब। अभी तो मैं 100 रुपया पे कर रहा हूं तो 100 रुपए के अंदर डायरेक्ट बिजनेस का भी है, री insurance का भी है ना। जैसे ही उससे रिसीव करूंगा तो मैं क्या करूंगा, माइनस कर दूंगा। अभी मैंने क्लेम पेड किया है, पे किया है, डायरेक्ट बिजनेस का भी, री insurance का भी, बराबर। उसके बाद क्लेम रिसीव भी हुआ है। नेक्स्ट क्लेम पेबल दिया है फर्स्ट अप्रैल थर्टी फर्स्ट मार्च, दोनों में दिया है। क्लेम रिसीव दिया है ओपनिंग में, क्लोजिंग में। आगे दिया है expenses of management was three lakh forty five thousand which include 38,000 for survivor fee and 42,000 for legal expense of settlement. चलिए देखते हैं कैसे सॉल्व हो। आपने कौन सा शेड्यूल बनाने का है? क्लेम का। मुझे सिर्फ और सिर्फ क्लेम का बनाने का। इसके अंदर सबसे पहला मैं क्या करूंगा, तो पहले मैं डायरेक्ट बिजनेस लूंगा, फिर री insurance लूंगा। कैसे? तो हमेशा याद रखो सबसे पहले आपको लिखना है क्लेम पेड, इसके अंदर ऐड करना है क्लोजिंग, माइनस करना है ओपनिंग बैलेंस। हर इसमें एक ही चीज है, प्रीमियम होगा तो भी, क्लेम होगा तो भी, कमीशन होगा तो भी। पहले प्रीमियम क्या होता है? इनकम। तो प्रीमियम रिसीव में ऐड करेंगे क्लोजिंग, माइनस करेंगे ओपनिंग।
क्लेम क्या होता है? पे होता है। क्लेम पेड में ऐड करेंगे क्लोजिंग, माइनस करेंगे ओपनिंग। कमीशन क्या होता है? एक्सपेंस पे होगा। कमीशन पे में ऐड करेंगे क्लोजिंग, माइनस करेंगे ओपनिंग। सर ऐसा क्यों? क्लोजिंग मतलब आउटस्टैंडिंग, ओपनिंग मतलब पेड। तो जो पे कर दिया वो माइनस कर दो, जो बाकी उसे ऐड करो, आउटस्टैंडिंग ऐड प्रीपेड लेस होता है ना, तो इसलिए क्लोजिंग को ऐड, ओपनिंग को माइनस, हर इसमें सब में क्लियर। चलिए देखते हैं क्लेम पेड है कितना। तो claim paid during the year direct business का कितना है? Thirty five lakh thirty thousand. Reinsurance को बाद में सबर, थर्टी फाइव लाख थर्टी थाउजेंड ये डायरेक्ट बिजनेस का। इसमें ओपनिंग क्लेम कितना है भाई? सर ये रिसीवेबल है, अपने को क्या चाहिए? पेड। ओपनिंग क्लोजिंग, हम क्या करेंगे? Claim paid during the year था, कितना था अमाउंट देखो, बोलो, थर्टी फाइव लाख थर्टी थाउजेंड है, थर्टी फाइव लाख थर्टी थाउजेंड। इसमें ऐड करो, क्या ऐड करोगे भाई? क्लेम पेबल, पेड में पेबल ही होगा, रिसीवेबल नहीं। रिसीवेबल किसके लिए? री insurance के लिए। अरे समझा? चलिए ठीक है। तो क्लेम पेबल ओपनिंग में एट लाख ट्वेंटी थ्री, क्लोजिंग में एट लाख सेवेंटी फाइव। तो क्लेम पेड में ऐड करेंगे क्लोजिंग, क्लोजिंग है एट लाख सेवेंटी फाइव थाउजेंड। अरे समझा? ओपनिंग कितना है? Eight lakh twenty three thousand. Understood? तो अपने को मिल जाएगा total claim of direct business. कर लो टोटल, कैसे करोगे? तो भाई इसमें ये ऐड और ये माइनस, फटाफट। Thirty five lakh eighty two thousand, thirty five lakh eighty two thousand. Any doubt? समझा यहां तक? पक्का? अब आ जाते हैं री insurance पे। री insurance पे देखो, री insurance में क्लेम पेड दिया हुआ है कितना? एट लाख ट्वेंटी। क्लेम पेड है और ये रिसीव है, रिसीव माइनस होगा, पेड ऐड होगा। तो अभी हम क्लेम पेड किसका? री insurance. इसमें same process, add closing less opening करें। पेड में पेबल नहीं, मतलब पेड है तो पेड, रिसीवेबल नहीं। तो देखो क्लेम पेड में री insurance का कितना दिया है, री insurance का क्लेम पेड कितना दिया है? एट लाख ट्वेंटी थाउजेंड। हाँ जी, यहाँ पे लिख लेता हूँ एट लाख ट्वेंटी।
देखते क्लेम पेबल में री insurance है, देखो है, ऐड यहाँ पे क्लोजिंग कितना था 87, ओपनिंग कितना था 58,000। चलिए ठीक है, फटाफट टोटल, टोटल क्लेम पेड किसका, री insurance का, कितना आ रहा है eight lakh forty nine thousand, eight lakh forty nine. अब मिल गया टोटल क्लेम, दोनों को ऐड कर लो, दोनों को ऐड, फोर्टी फोर लैक्स थर्टी, मतलब मैंने टोटल कितना क्लेम पे किया है इतना, डायरेक्ट बिजनेस का इतना, री insurance का इतना, ये मैंने पे कर दिया। अब मैं सामने वाले से मांगने वाला भी हूं तो क्लेम रिसीव होगा। हमेशा क्लेम रिसीव किसका का मालूम है, री insurance का, कभी भी डायरेक्ट का नहीं होएगा। देखना डायरेक्ट insurance में रहेगा ही नहीं क्लेम रिसीव। चलो देख लेते हैं, क्या मुझे डायरेक्ट बिजनेस में क्लेम रिसीव है क्या, है क्या? नहीं, क्योंकि क्लेम रिसीव किसमें होने वाला है, री insurance में, डायरेक्ट में पॉसिबल ही नहीं है। अंडरस्टूड? क्यों सर, मैं तो पे कर रहा हूं तो रिसीव, अरे रिसीव किससे होने वाला है, री insurance से, डायरेक्ट से रिसीव होता है क्या? नहीं। अंडरस्टूड? इसलिए क्लेम रिसीव ओपनिंग उसका दिया हुआ है, मतलब पहले का बैलेंस, फिर opening balance and closing balance दिया, तो सेम प्रोसेस करेंगे, बट याद रखना कि इसे आपको क्या करना है, माइनस करना है, माइनस क्लेम रिसीव। कैसे माइनस करेंगे, तो पहले क्लेम रिसीव का एक्चुअल में अमाउंट कितना था, थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड, लिख रहा हूं थ्री लाख ट्वेंटी थाउजेंड। ऐड इसी के अंदर ऐड करेंगे क्लोजिंग, माइनस करेंगे ओपनिंग। प्रोसेस सेम है। देखो आपको क्लोजिंग और ओपनिंग दिया है क्या? हाँ जी, क्लेम रिसीव में ओपनिंग भी दिया है, क्लोजिंग भी दिया है। क्लोजिंग है 142 और ये है 85। क्लोजिंग है 142 और ये है 85। नेट क्लेम रिसीवेबल कितना, इसमें ये प्लस ये माइनस कर दो, थ्री लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड, इसे ब्रैकेट में डाल के यहां डाल देंगे थ्री लाख सेवेंटी सेवन थाउजेंड। समझा? 44 लाख में से माइनस कर दो क्लेम, कितना आ रहा है, Forty four lakh thirty one minus three lakh seventy seven thousand, forty lakh fifty. Done. इतना ही रहता, ये सब इतना ही होता और ये प्रोसेस भी इतना ही होता, बट इस क्वेश्चन में एक एडजस्टमेंट दिया। अगर ये एडजस्टमेंट नहीं दिया रहता तो हम इतने में खत्म करते। एडजस्टमेंट में दिया है कि जो एक्सपेंसेस ऑफ मैनेजमेंट है कितना, थ्री लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, इसके अंदर इंक्लूड हो रहा है thirty eight thousand survivor fees and forty two thousand legal expenses for settlement of claim. Claim को सेटल करने का खर्चा हमने उधर डाल दिया है, तो वो अपने को क्या करना पड़ेगा, क्लेम में ऐड करना पड़ेगा। कितना, thirty eight thousand plus forty two thousand, दोनों को ऐड करो, कितना आ रहा है, चालीस, अस्सी हजार हो रहा है, अस्सी हो रहा है, अस्सी। तो हम क्या करेंगे, नॉर्मल इतना ही सम होता, बट इसके अंदर एटी थाउजेंड और ऐड कर देता हूं, तो ऐड मैनेजमेंट एक्सपेंसेस एटी थाउजेंड। टोटल बता दो अभी कितना है, forty one lakh thirty four thousand. Done with the sum. बात समझ में आया? अब आप टेक्स्ट बुक रेफर करोगे, अलग अलग पैटर्न से रहेगा, अलग अलग चीज किया रहेगा। मैंने सिंपल पहले डायरेक्ट बिजनेस में कितना पे किया, री insurance का कितना पे किया, दोनों को ऐड किया, और मैंने टोटल इतना क्लेम पे कर दिया। अब तुमसे कितना मिल रहा है वो मैं माइनस कर दूंगा। लॉजिक क्लियर हुआ? देखो कंफ्यूज होता है, कुछ टीचर्स इसको इसके साथ ऐड कर देंगे, फिर तुम बोलेंगे सर हमारे कॉलेज में तो ऐड करके सिखाया है। लॉजिक समझो क्या था, क्लेम पे आप ही करने वाले हो क्योंकि insurance उसने आपसे लिया है, तो आपने डायरेक्ट बिजनेस का इतना और री insurance का इतना पे कर दिया है, इसलिए वो दोनों ऐड हुए। समझा? उसमें से आपको जितना मिलेगा वो आप माइनस करोगे, आंसर आ गया, खत्म हो गया। क्लियर है? पक्का? बोल। लास्ट वाले में क्या बोला था एडजस्टमेंट में, उसने कहा था मैनेजमेंट का एक्सपेंसेस, मैनेजमेंट एक्सपेंस मतलब अदर एक्सपेंसेस है, कितना है, थ्री लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड। इसको क्लेम से कोई लेन देन ही नहीं है। मैं उसका शेड्यूल बनाता, मैं इधर शेड्यूल बनाता तो अदर एक्सपेंसेस का जो कॉलम है इसमें लिखता मैनेजमेंट एक्सपेंस थ्री लाख फोर्टी फाइव थाउजेंड, पर क्वेश्चन में इसका शेड्यूल पूछा नहीं था, इसलिए मैं इसको प्रिपेयर नहीं करता। समझ में आया? खाली क्लेम का शेड्यूल बोला था, खाली क्लेम प्रिपेयर किया। ओके पक्का। अब उसने क्या एडजस्टमेंट दिया कि जो मैनेजमेंट का खर्चा हुआ है ना, उसके अंदर क्लेम सेटल करने का भी खर्चा है, तो क्लेम का खर्चा तो क्लेम के शेड्यूल में लिखना पड़ेगा ना, कितना, थर्टी एट और फोर्टी टू सेटलमेंट ऑफ क्लेम है, इसलिए अस्सी हजार उसमें मैंने ऐड किया। अगर ये नहीं दिया रहता तो मेरा आंसर क्या रहता, मेरा आंसर रहता फोर्टी लाख फिफ्टी थाउजेंड, खत्म, इतना ही रहता। शेड्यूल समझ में आया? इसके बाद अंकिता ये अमाउंट कहाँ जाएगा, जो हमने शेड्यूल बनाया है, कौन सा शेड्यूल बनाया, इधर क्लेम के इसमें अमाउंट लिख देते। समझा आपको प्रोसेस? वैसे कमीशन वैसे सबके अमाउंट लिख लेंगे, टोटल करने का, उधर जाने का, खत्म हो गया टॉपिक, डन। चलिए बढ़ेंगे और एक क्वेश्चन देखते हैं क्या दिया है और क्या पूछा है। बोलो।
पहले वाला फॉर्मेट दिखाओ, पहले वाला फॉर्मेट में देख लो क्या है। क्लेम का अमाउंट मैं इधर लिख दूंगा, अदर एक्सपेंसेस का कॉलम बना था उसके अंदर लिख देता। अभी इस क्वेश्चन में ना खाली क्लेम पूछा है, क्या बोला है, show the amount of claim, that's it. ये कंप्लीट सम नहीं है, एक बेसिक सम है। क्लेम फाइंड करके बताओ कैसे फाइंड करते हैं, तो मैंने बताया ऐसे फाइंड करते। बोला रहता पूरा कंप्लीट सम होता तो अपन ये करते, अदर एक्सपेंस सब करते, सॉल्व final account जैसा Profit and Loss कैलकुलेट करते। समझा क्या जानवी? यानी बढ़ते सेकेंड क्वेश्चन की तरफ। क्या है सेकेंड क्वेश्चन दिया है, fact general insurance company informs you that the claim outstanding, claim फिर से क्लेम आ गया, claim outstanding on first of April 2012 was rupees five lakh twenty thousand and claim paid during the financial year 2012-13 was rupees sixty-four lakh fifty thousand. Claim paid, हमने इतना पे किया और इतना थर्टी फर्स्ट को आउटस्टैंडिंग है। देखो अमाउंट एक बार चेक करो ना, क्योंकि मेरे को ऐसा लग रहा है ये है डबल शायद प्रिंट हो गया। हाँ ये कट कर दो, ये लाइन ये कट कर देता हूँ। 64 lakh, the claim outstanding on 31st was five lakh sixty thousand, claim recover from reinsurance business was one lakh ninety. बस इतना छोटा सा सम है, रफ में इधर कर देता हूं क्योंकि दो लाइन का ही सम है। सबसे पहला मैं क्या लिखूंगा मालूम है, claim paid from direct business. देखो insurance company है, ये आउटस्टैंडिंग कभी क्या है, अप्रैल, अप्रैल मतलब opening, paid during the year कितना है, 64 लाख, 64 लाख 50,000। अब ये डायरेक्ट बिजनेस का ही है ना। क्लेम आउटस्टैंडिंग मतलब क्लोजिंग दिया हुआ, एड क्लोजिंग बराबर एड क्लोजिंग माइनस ओपनिंग। तो क्लोजिंग क्लेम कितना है, 5,60,000, ओपनिंग क्लेम कितना है, 5,20,000। अरे बराबर समझा क्या? नहीं नहीं नहीं, ये ओपनिंग है, ये क्लोजिंग है और ये claim paid during the year है। तो क्लेम खर्चा होता है ना तो पे से चालू होएगा, इनकम है तो रिसीव से चालू होता है, इतना ध्यान में रखो। अभी मैंने वही बताया, क्लेम खर्चा है तो हमेशा पेड से चालू होएगा। तो क्लेम पेड कितना, 64 लाख बराबर। इसमें एड क्लोजिंग लेस ओपनिंग, ये तो फॉर्मेट ही है। तो क्लोजिंग क्लेम कितना है, 5,60,000। ओपनिंग क्लेम कितना है, 5,20,000, 5,60,000, 5,20,000 बराबर। एड लेस कर देंगे तो टोटल क्लेम मिल जाएगा।
Sixty four lakh ninety thousand, sixty four lakh ninety. कोई री इंश्योरेंस बिजनेस का पे वगैरह कुछ किया ऐसा कुछ है क्या? नहीं, खाली बोला है recoverable from reinsurance is one lakh ninety thousand, direct एक ही अमाउंट दिया। तो रिसीव कितना होने वाला है? वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। हम क्या करेंगे? माइनस करेंगे claim receivable one lakh ninety thousand, sixty three lakhs, बराबर है। डन विद द सब, इतना ही करना था। अब ये चीज को मैंने रफ में लिखा है, आपको ऐसा शेड्यूल बनाना है, direct business minus reinsurance business, खत्म। समझा? इसमें भी सिर्फ आपको क्लेम ही पूछा था, calculate amount of claim incurred which is to be charge to its revenue account, खत्म। अंडरस्टूड? पक्का? बढ़ेंगे नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर थर्ड आपके टेक्स्ट बुक में सीक्वेंस में आपको मिलते जाएगा, कोई इशू नहीं है। चलिए देखते हैं, इसके अंदर ना दो चीजें, प्रीमियम वगैरह दिख रहा है और क्लेम वगैरह दिख रहा है, मतलब यहाँ पे दो शेड्यूल बनाने का है। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स रहेगा, देखो हाँ स्टार्ट करूं, आपके टेक्स्ट बुक में थर्ड सम, थर्ड या फोर्थ जो भी रहेगा। From the following information of XYZ Marine Insurance Company Limited for the year ending 31st March 2014, find out the net premium earned and net claim incurred. खाली मैं एक चेंज थोड़ा कर रहा हूं यहाँ पे शेड्यूल के अंदर, क्लेम मैंने इधर ऑलरेडी कर दिया है, तो मैं इसको खाली शेड्यूल न्यू वापस बनाना पड़ेगा इसके लिए खाली, और कुछ नहीं। इसको मैं शेड्यूल नंबर टू करके क्लेम कर देता हूँ, ठीक है। प्रीमियम और क्लेम दोनों इधर बना देता हूँ, एक इसमें हो जाएगा इसके लिए, नहीं तो वापस से अपने को बनाना पड़ेगा। चलिए आ जाते हैं। अब देखो प्रीमियम इनकम होता है, क्लेम एक्सपेंस होता है। अभी आपने क्लेम किया तो पहले मैं क्लेम का प्रोसेस ले लेता हूँ, फिर प्रीमियम पे जाता हूँ, क्लेम पे जाता हूँ। Claim paid, direct business, reinsurance, claim payable opening closing, claim receivable opening closing. समझा कैसे होगा? हाँ, सबसे पहला किधर से चालू होगा? क्लेम पेड से, क्योंकि खर्चा है तो दोनों बिजनेस का है, दोनों ऐड करके लिखना है तो भी चलेगा, ऐड करके लिखना है तो भी चलेगा, ऐड करके लिखना है तो भी, जैसे मैंने यहाँ पे बताया आपको, क्लेम डायरेक्ट बिजनेस री इंश्योरेंस, बाद में दोनों को ऐड ही करते हो ना, तो आप जैसा करना चाहो वैसा करो। क्लियर? क्या करूं, ऐड करके सॉल्व करूं क्या अलग अलग सॉल्व करूं? मतलब paid direct business, paid reinsurance business, फिर ऐड करूं क्या दोनों को साथ में सॉल्व करूं? साथ में करूं, चलिए ठीक है, एक बार वो भी देख लेते हैं। तो क्लेम पेड दोनों को ऐड करेंगे, डायरेक्ट बिजनेस को भी और इसको भी हम लोग ऐड करेंगे, तो टोटल क्लेम पेड पे आ जाता है। यहां पे लिख रहा हूं क्लेम पेड, क्लेम पेड। अब जरा ध्यान देना यहाँ पे, यहाँ पे देखो, यहाँ पे देखो, रुपीस का कॉलम की जगह पे डायरेक्ट री insurance और एक कॉलम अपन बना देते हैं टोटल का, ठीक है, ओके चलेगा। क्लेम पेड डायरेक्ट का कितना है देखो जरा, 73 लैक्स, री insurance का कितना है 5 लाख 80। ओके, ऐड करेंगे क्या क्लोजिंग, माइनस करेंगे क्या ओपनिंग। हाँ जी, डायरेक्ट का डायरेक्ट में, री का री में, आपको दोनों को ऐड करके करना है तो भी चलेगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आपको अगर इसमें कंफ्यूज हो रहा है तो मैं दोनों ऐड करके भी दे देता हूं, मेरे को कैसा आप जैसा बोलोगे वैसे सॉल्व कर दूंगा। यहाँ पे रुपीज रुपीज में 73 प्लस कितना था 5 लाख 80, दोनों ऐड करो बताओ कितना हो रहा है, 78 लाख। समझा कैसे किया, ऐड करके तो भी चले। क्लोजिंग बैलेंस दोनों का कितना है देखो, closing balance, closing balance payable का एक लाख एक हजार और बारह हजार, एक लाख तेरह हजार, सॉरी तेरह हजार ही आएगा ना, तो क्लोजिंग 1,13,000। अरे समझाइए पक्का। चलिए बढ़ेंगे आगे। उसके बाद ओपनिंग कितना है पेड का, 94 प्लस सोलह हजार, मतलब ये हो गया एक लाख दस हजार भाई, एक लाख दस हजार। अंडरस्टूड। इसमें ये प्लस ये माइनस करोगे तो आ गया क्लेम, क्लेम पेड टोटल कितना हमने डायरेक्ट और री का इतना क्लेम पे किया, कितना आ रहा है देखो जरा, 78 नहीं 79 लाख 93,000, सॉरी 83,000, 78 लाख 83,000। अरे बराबर, मैंने टोटल इतना पे किया बट मुझे रिसीव भी तो हुआ था। कितना रिसीव हुआ है क्लेम, तो क्लेम रिसीव हुआ था दो लाख दस, उसका ओपनिंग और क्लोजिंग दिया है, तो इसे कैसे सॉल्व करेंगे हम लोग, इसमें माइनस करेंगे क्लेम रिसीव। तो क्लेम रिसीव का ओपनिंग वैल्यू कितना है देखो जरा, स्टार्ट वैल्यू कितना है, पहले से कितना रिसीव हुआ था क्लेम रिसीव दो लाख दस, यहाँ पे लिखूंगा मैं दो लाख दस।
ऐड करूंगा क्या? क्लोजिंग, माइनस करूंगा क्या? ओपनिंग। क्लोजिंग कितना है? 39,000 और ओपनिंग 42,000। जो भी अमाउंट आएगा क्लेम रिसीवेबल कितना है? 2,07,000 डाल दिया आउटर कॉलम में 2,07,000। इसमें ये माइनस कर दो, क्लेम पेड कितना? 76 लैक्स। डना डन डन हो गया सब, बराबर है। ये क्लेम समझ में आ गया। अब प्रीमियम पे जाते, चलिए आ जाते। लॉजिक समझ गया ना तो सम इजी है, आपको यही आने वाला है, हर सम में यही आने वाला है। अभी एक एक करके सॉल्व करें, ऐसे कंप्लीट सम आएगा जिसमें प्रीमियम, क्लेम, कमीशन, अदर सब दिया रहेगा। ये कैलकुलेशन समझ लो और बाकी सब उसी के अंदर जाना है, किसमें भाई इधर आना है, फॉर्मेट में लिखना है, इधर से उधर जाने का, खत्म। बट आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से अगर जहां तक मेरे को मालूम है ना, अगर मैक्सिमम आया तो यहां तक पहुंच जाएगी आपकी गाड़ी। final account में चांसेस बहुत कम है क्योंकि ये बड़ा ही है, इधर ही सॉल्व करने में टाइम चले जाता है। तो आपको ये आएगा, इसके अंदर फायर मरीन दो डाल सकते हो लोग, और फिर बाद में आपको यहाँ पे लेके आ जाएंगे प्रॉफिट एंड लॉस तक। final account भी करेंगे, ऐसा नहीं है, but maximum focus profit and loss पे ही होता है। आपका 90% सम प्रॉफिट एंड लॉस तक ही होता है, 10% final account पे जाता है। ठीक है, क्लियर यहाँ तक? आई होप अभी समझ में आने लगा क्या है। चलिए इसी सम का अपना प्रीमियम बाकी है, प्रीमियम को सॉल्व कर ले। सबसे पहला प्रीमियम पेड से चालू नहीं होता है, प्रीमियम रिसीव से चालू होता है। हाँ या नहीं? क्यों? प्रीमियम क्या है? इनकम है। तो पहले रिसीव वाला लेंगे और उसमें से पेड वाले को माइनस करेंगे। क्यों? प्रीमियम रिसीव होता है तो इनकम कितना मिला टोटल, उसमें से मुझे कितना देना है वो माइनस करूंगा। लॉजिक समझ में आया? जो देते उसे सीडेड कहते हैं। पेड वर्ड दिया है बट कभी प्रीमियम सीडेड वर्ड आ गया तो ऐसा कंफ्यूज मत हो जाना, सीडेड मतलब पेड होता है। अब इस केस में क्लेम सीडेड का मतलब क्या रहेगा? रिसीव, क्योंकि क्लेम पेड में सीडेड माइनस होगा, सीडेड हमेशा माइनस होगा। क्लियर? चलिए स्टार्ट करते हैं, प्रीमियम रिसीव से स्टार्ट करेंगे। क्या साथ में करूं जैसा अभी किया था? अभी तो लॉजिक समझ में आया ना। तो डायरेक्ट और री insurance का प्रीमियम रिसीव लेंगे, उसमें से री insurance वाले को माइनस कर देंगे। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। प्रीमियम रिसीव स्टार्ट, चलिए यहाँ पे आते हैं। सबसे पहले आप लिखोगे प्रीमियम रिसीव, दोनों का ऐड करके बता दो कितना है, जैसे इधर ऐड किया था वैसे ही बता दो, 99 लाख 86,000, बराबर है। अब इसके अंदर क्या करोगे, प्रीमियम रिसीव में ऐड करेंगे क्लोजिंग, माइनस करेंगे ओपनिंग। क्या? प्रीमियम रिसीव, देखो ओपनिंग क्लोजिंग दोनों बिजनेस का दिया है ना, बराबर है। तो ऐड करेंगे क्लोजिंग, इसे ऐड और इसे माइनस करेंगे। Three lakh ninety four plus thirty three thousand करना है, तो यहाँ पे हम ऐड करेंगे, ऐड करेंगे क्लोजिंग, माइनस करेंगे ओपनिंग बैलेंस। चलिए क्लोजिंग कितना था देखो, three lakh ninety four thousand plus thirty three thousand which is equals to four lakh twenty seven thousand. और ओपनिंग कितना है देखो जरा, ओपनिंग में four lakh fifty nine plus thirty seven thousand, four lakh fifty nine plus thirty seven thousand, four lakh ninety six thousand. इसमें ये प्लस और ये माइनस करेंगे तो I can write total, total premium receivable कितना, ninety nine lakh one seven seventeen thousand. Done. अब इसके अंदर हम माइनस करेंगे क्या, very good, premium paid. Logic समझ में आया? एक्सपेंस है तो पेड में से रिसीव माइनस, इनकम है तो रिसीव में से पेड माइनस। बेटा दिमाग में अभी चलिए, प्रीमियम पेड दिया है क्या, ओपनिंग वैल्यू कुछ उसका है क्या, पहले से देखते हैं। तो प्रीमियम पेड दिया है री insurance में, कितना दिया था, सिक्स लाख थर्टी सिक्स दे दिया था उसने, तो six lakh thirty six thousand, six lakh thirty six thousand. इसके अंदर क्या करोगे, ऐड करोगे क्लोजिंग, माइनस करोगे ओपनिंग, समझा। और ये री insurance का ही रहेगा, इसके अंदर डायरेक्ट बिजनेस नहीं होता है। कितना है देखो जरा, तो री insurance के लिए आपको दिया है प्रीमियम पेबल 28 ओपनिंग और 20,000 क्लोजिंग। बाय 20,000 है क्लोजिंग है, 28,000 ओपनिंग है, आठ six lakhs thirty four thousand, sorry forty four thousand, कितना हाँ, six lakh twenty eight thousand, आठ हजार माइनस करना है ना, six lakhs twenty eight thousand. अरे समझा? अब क्या है, ये माइनस होने वाला है, माइनस करना, इसमें से माइनस कर दो, नेट प्रीमियम कितना, ninety two lakh eighty nine thousand. Done with your sum. समझ में आया क्या है? यही है आपका insurance company. क्लेम किया, क्लेम किया, प्रीमियम और क्लेम किया। अभी जो बड़ा सम आएगा उसमें premium, claim, commission, other expenses सबका चार्ट दिया रहेगा, डायरेक्ट री insurance दोनों दिया रहेगा। इंपॉर्टेंट है ये डायरेक्ट और री insurance को समझना। अगर समझ के डायरेक्ट और री insurance क्या टॉपिक खत्म है। समझा? पक्का? आपको क्या करना होगा, आपको हर एक का शेड्यूल बनाना पड़ेगा। चार शेड्यूल फिक्स है, ये चार शेड्यूल बनाने के बाद इनका कैलकुलेशन करना है, इधर लिखना है, इनकम में एक्सपेंस माइनस करना है, प्रॉफिट जनरेट करना है और प्रॉफिट को यहाँ पे लाके रख देने का। इधर फायर का फायर में, मरीन का मरीन में। इसका मतलब यह है कि ये अपने को दो बार तीन बार बनाना पड़ सकता है, फायर का फायर के लिए, insurance का मरीन के लिए मरीन के लिए और मिसलेनियस का मिसलेनियस के लिए। सबका अलग अलग कैलकुलेशन भी होगा। प्रीमियम तीन दिया रहेगा तो तीन बार शेड्यूल बनेगा, फायर का फायर में, मरीन का मरीन में, मिसलेनियस का मिसलेनियस में। कैलकुलेशन सेम बट तीन बार कैलकुलेशन। फिर इधर लाओ, इसमें इनकम का टोटल लो, एक्सपेंस का, नेट प्रॉफिट, इसमें टैक्स माइनस करो, आफ्टर टैक्स काम खत्म। समझा? पक्का? चलो आज के लिए इतना ही। होपफुली आपको वीडियो पसंद आया रहेगा तो प्लीज वीडियो को Like कर देना, फ्रेंड्स ग्रुप में share करना, चैनल को subscribe करना। Thank you for watching the video.